सुप्रभात। Hindi व्याकरण क्लास टेंथ। आज हम लोग रस का रिवीजन करेंगे। रस किसे कहते हैं? सबसे पहले तो प्रश्न उठता है कि रस किसे कहते हैं। तो काव्य के आनंद को ही रस कहते हैं, यानी कि कविता को पढ़ने, सुनने अथवा नाटक को देखने से जिस आनंद की अनुभूति होती है उसे हम रस कहते हैं। यानी कि साहित्यिक आनंद ही जो है वो रस है। साहित्य अथवा काव्य की आत्मा रस है। इसी रस का आस्वाद लेने के लिए पाठक, श्रोता या दर्शक साहित्य पढ़ते, सुनते या देखते हैं। यदि कविता या साहित्य में रस ही न मिले तो उसका कोई मूल्य नहीं होता। इसलिए संस्कृत के आचार्य विश्वनाथ ने कहा है, वाक्यम रसात्मकम काव्यम, अर्थात सरस अभिव्यक्ति ही काव्य है। रस का सूत्र नाट्यशास्त्र में भरत मुनि ने भी बताया है। विभावानुभाव व्यभिचारी संयोगाद्रस निष्पत्ति, यानी कि विभाव, अनुभाव और व्यभिचारी भाव के संयोग से रस की निष्पत्ति होती है। यह रस की सामग्री है। दूसरे शब्दों में रस के अवयव हैं। जिस प्रकार रस सामने हो किंतु जिह्वा उसका पान न करे तो आनंद नहीं मिल सकता, उसी प्रकार विभाव, अनुभाव और व्यभिचारी आदि के संयोग से रस तभी प्राप्त होता है जबकि पाठक, श्रोता या दर्शक के मन में स्थायी भाव उन्हें ग्रहण करने के लिए पूरी तरह तत्पर हों। अतः रस को समझने के लिए पहले स्थायी भाव को समझना आवश्यक है। अब देखिए, स्थायी भाव क्या हैं? तो प्रत्येक मनुष्य के चित्त में नौ स्थायी भाव वासना रूप में स्थित रहते हैं। ये सुषुप्त अवस्था में सदा विद्यमान रहते हैं। जब इनके सम्मुख रस की सामग्री प्रकट होती है तो ये क्रियाशील हो उठते हैं।
उस अवस्था में दर्शक का चित्त व्यक्तित्व की निजी सीमाओं को तोड़कर राग द्वेष रहित हो जाता है। इसी को रामचंद्र शुक्ल ने हृदय की मुक्तावस्था कहा है। राग द्वेष और अपना पराया के भेद से ऊपर उठने के कारण रसानुभूति, यानी कि अब एकदम सरल परिभाषा है कि स्थायी भाव, यानी कि कुछ भाव हमारे अंदर हैं जो स्थायी रूप से विद्यमान रहते हैं, लेकिन वो सुषुप्तावस्था में होते हैं, वो जागृत अवस्था में नहीं होते हैं। और जब अनुकूल स्थिति आती है तब वो जागृत अवस्था में होते हैं। इस प्रकार रस की संख्या मुख्य रूप से नौ बताई गई है, जबकि वात्सल्य और भक्ति नाम के दो रस को बाद में जोड़ दिया गया है। तो नौ रस में है श्रृंगार, करुण, रौद्र, बीभत्स, शांत, वीर, हास्य, भयानक, अद्भुत। और नौ रस के स्थायी भाव हैं रति, शोक, क्रोध, घृणा, वैराग्य, उत्साह, हँसी, भय, विस्मय आदि। ये जो हैं वो नौ रसों के स्थायी भाव हैं। फिर है संचारी भाव या व्यभिचारी भाव। संचारी भाव भी प्रत्येक मनुष्य के मन में उठने गिरने वाले मनोभाव हैं। ये स्थायी न होकर क्षणिक होते हैं। इनकी स्वतंत्र सत्ता नहीं होती। ये किसी न किसी स्थायी भाव के संगी साथी बनकर उनके साथ विचरण करते हैं और उन्हें पुष्ट करते हैं। ये किसी एक स्थायी भाव के मित्र न होकर अवसर के अनुकूल अनेक स्थायी भावों का साथ देते हैं। इसलिए इन्हें एक ओर संचारी अर्थात साथ साथ संचरण करने वाला कहा गया है, तो दूसरी ओर व्यभिचारी अर्थात एक से अधिक के साथ रमण करने वाला कहा गया है। आचार्यों ने इनकी संख्या तैंतीस मानी है और इनके नाम हैं निर्वेद, मद, विबोध, मरण, अवहित्या, स्मृति, लज्जा, धृति, वितर्क, आवेग, जड़ता, स्वप्न, अलसता, औत्सुक्य, मति, हर्ष, चपलता, दैन्य, उग्रता, अपस्मार, अमर्ष, उन्माद, व्याधि, असूया, ग्लानि, श्रम, मोह, गर्व, निद्रा, शंका, संत्रास, विषाद, चिंता। ये जो हैं तैंतीस जो हैं संचारी भाव हैं। आगे का जो अंश है विभाव से, विभाव अनुभाव, ये सब हम लोग अगले दिन पढ़ेंगे। धन्यवाद।